Hello everyone, welcome back to this channel. आज के इस video में मैं आपके साथ Class 2 के बच्चों का हिंदी का लेटेस्ट syllabus शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके बच्चे Class 2 में जाने वाले हैं तो आप इन टॉपिक्स को फॉलो करते हुए बच्चों की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। video को पूरा एंड तक देखें। video अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज video को लाइक करें। channel पे अगर आप नए हैं तो subscribe करके video अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। तो ये syllabus class 2 का CBSE और icse बोर्ड से एफिलिएटेड है। तो अगर आपके बच्चे Class 2 में हैं तो बच्चों के पास दो बुक्स होते हैं हिंदी के, एक हिंदी का टेक्स्ट बुक होता है और एक हिंदी का व्याकरण यानी कि ग्रामर का बुक होता है। जो हिंदी का ग्रामर होता है वो बेसिकली हर बच्चों का, हर स्कूल में, हर एरिया का सेम होता है, टेक्स्ट बुक डिफरेंट हो सकते हैं। तो ग्रामर में बच्चों को क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं वो चलिए देख लेते हैं। तो पहला टॉपिक होता है भाषा। भाषा बच्चों को बताया जाता है कि भाषा क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। जैसे भाषा क्या होता है, जिस साधन के द्वारा हम अपने विचारों और भावों को लिखकर या बोलकर प्रकट करते हैं उसे हम भाषा कहते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट बच्चों को समझाया जाता है हिंदी के पहले टॉपिक में। उसी के साथ नेक्स्ट टॉपिक है वर्णमाला। वर्णमाला यानी कि बच्चों ने अभी तक जो भी वर्णमाला सीखे हैं, क से लेके ज्ञ तक, श्र तक, तो वो सारे अल्फाबेट्स जो होते हैं वो बच्चों को दोबारा से रिवीजन करवाई जाती है। नेक्स्ट है बारह खाड़ी। बारह खाड़ी यानी जैसे क, का, की, की हर एक स्वर वाले जो मात्रा होते हैं उसे जोड़कर बच्चों को हर एक वर्ण के साथ दोबारा से रिवीजन करवाया जाता है। नेक्स्ट है मात्राएं। तो मात्राएं बच्चों को दोबारा से सिखाई जाती है अलग-अलग शब्दों के साथ, अलग-अलग मात्राओं को जोड़कर बच्चों को हर एक शब्दों के साथ बच्चों को मात्राओं की रिवीजन करवाई जाती है। उसी तरह से नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर बच्चों को बताया जाता है क्या होता है। जैसे जब किसी अक्षर में कोई आधा अक्षर मिलता है तब संयुक्ताक्षर बनता है, यानी कि कोई भी अक्षर के साथ अगर हम आधा अक्षर मिला देते हैं तो उसे हम संयुक्ताक्षर कहते हैं। जैसे यहाँ पे बच्चों को दिया गया है एग्जाम्पल, जैसे बच्चा, तो इसमें जो च है वो आधा अक्षर च के साथ, पूरे च के साथ मिल रहा है, तो ये संयुक्ताक्षर शब्द हो गया। उसी जैसे पत्ता, गन्ना, तो ये बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स के थ्रू बच्चों को संयुक्ताक्षर का टॉपिक समझाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है संयुक्त वर्ण। तो बच्चों को संयुक्त वर्ण समझाया जाता है कि वो क्या होता है। जैसे ऐसे व्यंजन जो दो व्यंजन को मिलाकर बनते हैं, यानी कि अगर दो व्यंजन को मिला के जो व्यंजन बनता है उसे हम संयुक्त वर्ण कहते हैं। जैसे कि श्र, त्र, ज्ञ और श्र, ये सारे, ये जो चारों वर्ण हैं इसे हम संयुक्त वर्ण कहते हैं, जिसमें बच्चों को दो वर्णों को मिला के ये वर्णों को बनाया गया है, ये समझाया जाता है। साथ ही इसी के साथ इनके कई सारे ऐसे शब्द हैं जिसमें हम जब बोलते हैं वो शब्द तो उसमें इन सारे संयुक्त वर्णों का उपयोग होता है, जैसे कक्षा, यात्रा, ज्ञान, परिश्रम। तो ये सारे शब्द बच्चों को समझाए जाते हैं एग्जाम्पल्स के तौर पे। नेक्स्ट टॉपिक है विलोम शब्द। विलोम शब्द यानी कि उल्टे शब्द, जैसे इंग्लिश में ऑपोजिट वर्ड्स होते हैं उसी तरह से बच्चों को विलोम शब्द समझाए जाते हैं। जैसे कि सुबह का विलोम यानी उल्टा क्या हो जाएगा, शाम।
दिन का उल्टा होता है रात, अच्छा का उल्टा होता है बुरा, छोटा का उल्टा होता है बड़ा। इसी तरह से कई और शब्द भी बच्चों को विलोम शब्द के कैटेगरी में यानी कि टॉपिक में बच्चों को समझाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है संज्ञा। संज्ञा में बच्चों को बताया जाता है कि संज्ञा क्या होता है। जैसे बच्चों को इंग्लिश ग्रामर में नाउन पढ़ाया जाता है, उसी को हम संज्ञा कहते हैं हिंदी में। जैसे इसका डेफिनेशन क्या है, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, पशु या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। यह सेम टॉपिक है नेमिंग वर्ड जो बच्चों को क्लास वन में नाउन पढ़ाया जाता है, उसी को बच्चों को हिंदी में स्टार्ट किया जाता है संज्ञा के तौर पर। जैसे व्यक्ति के अंदर कौन कौन से नाम आ सकते हैं, जैसे मोहन, पिता। वस्तु के अंदर क्या आ सकता है, मेज, कुर्सी। स्थान के अंदर क्या आ सकता है, बगीचा, दिल्ली। पशु या पक्षी के अंदर क्या आ सकता है, कुत्ता या मैना। तो इस तरह से बच्चों को एग्जाम्पल्स के थ्रू संज्ञा को इंट्रोड्यूस किया जाता है। काफी सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू बच्चों को इसे सिखाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं? जो शब्द समान अर्थ बताते हैं वे पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाते हैं। यानी कि पर्यायवाची वो शब्द होते हैं जो शब्द समान अर्थ वाले होते हैं। जैसे कि स्त्री, स्त्री को हम और क्या बोल सकते हैं, औरत। दोनों का मीनिंग सेम ही है, ये पर्यायवाची शब्द हो गया। उसी जैसे पवन, हवा, अग्नि को हम क्या कह सकते हैं, आग। आग को हम क्या कह सकते हैं, नेत्र। तो ये जो भी शब्द होते हैं ये पर्यायवाची शब्द होते हैं। बच्चों को कई सारे पर्यायवाची शब्दों का ज्ञान दिया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है लिंग। तो लिंग में बच्चों को बताया जाता है, लिंग का मतलब होता है जेंडर। जैसे इंग्लिश में बच्चों को मेल जेंडर और फीमेल जेंडर पढ़ाया जाता है, हिंदी में भी बच्चों को लिंग के तौर पर बच्चों को समझाया जाता है कि लिंग क्या होता है और लिंग के कितने प्रकार होते हैं। जैसे लिंग के दो प्रकार होते हैं, एक होता है स्त्रीलिंग और एक होता है पुल्लिंग। तो स्त्रीलिंग हम किसको कहते हैं, स्त्री जाति का बोध करने वाले शब्द, जैसे औरत, घोड़ी, मोरनी। यानी कि वो शब्द जो स्त्री जाति का बोध करवाते हो या उससे हमें स्त्री जाति का पता चलता हो। जैसे औरत स्त्रीलिंग है, घोड़ी स्त्रीलिंग है, मोरनी स्त्रीलिंग है। उसी तरह से पुल्लिंग क्या है, पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द, यानी कि जैसे आदमी, घोड़ा, मोर। तो जो शब्द हमें पुरुष जाति के बारे में बताते हैं वो पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे आदमी, घोड़ा, मोर। तो ये टॉपिक बच्चों को लिंग के टॉपिक में बच्चों को समझाया जाता है। काफी सारे एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। बच्चों को स्त्रीलिंग से पुल्लिंग में बदलने के लिए भी सिखाया जाता है, तो या फिर पुल्लिंग से स्त्रीलिंग में बदलना कोई भी शब्द को सिखाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है वचन। तो वचन में बच्चों को बताया जाता है कि वचन दो प्रकार का होता है, एक होता है एक वचन और एक होता है बहुवचन। एक वचन का मतलब होता है सिंगुलर और बहुवचन का मतलब होता है प्लूरल, जिसे बच्चों को इंग्लिश ग्रामर में भी पढ़ाया जाता है। तो एक वचन क्या होता है, शब्द के जिस रूप में संख्या में एक होने का बोध है, यानी कोई भी शब्द में जिसमें हमें एक किसी एक चीज के बारे में पता चले वो एक वचन होता है। जैसे कि घंटी, रात, किताब। तो इन सारे शब्दों में एक चीज की बात की जा रही है तो ये एक वचन के अंदर आता है। उसी तरह से बहुवचन क्या होता है, शब्द के जिस रूप में संख्या में से एक से अधिक होने का बोध हो, यानी एक से ज्यादा किसी शब्द के बारे में बात की जा रही हो यानी संख्या के बारे में, तो वो बहुवचन हो जाता है। जैसे कि घंटियां, रातें, किताबें। तो इसी तरह से बच्चों को कई सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू एक वचन और बहुवचन को समझाया जाता है।
नेक्स्ट टॉपिक है रंगों के नाम। तो बच्चों को कई सारे रंगों के नाम सिखाए जाते हैं, लिखना, उन्हें पहचानना, कैसे बच्चों को अलग-अलग चीज़ों के साथ भी रंगों के नाम सिखाए जाते हैं। जैसे अगर सेब है तो सेब किस रंग का होता है, तो लाल रंग का होता है, पत्ता है तो वो हरा रंग का होता है। इसी तरह से जैसे लाल, हरा, काला, सफ़ेद, पीला, नीला, नारंगी, भूरा, बैंगनी, गुलाबी, जितने भी बेसिक रंग होते हैं इंग्लिश में बच्चों को आता है, बच्चों को उसी चीज़ को हिंदी में सिखाया जाता है। नेक्स्ट है गिनती। तो गिनती में बच्चों को एक से लेके तीस तक की गिनती लिखना और बोलना सिखाया जाता है। बच्चों को हिंदी में लिखना सिखाया जाता है, साथ ही बोलना और साथ ही उन्हें शब्दों के साथ लिखना और बोलना दोनों सिखाया जाता है। तो ये गिनती का टॉपिक होता है जो हिंदी के ग्रामर में बच्चों को समझाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है समान तुक वाले शब्द। तो समान तुक का मतलब होता है राइमिंग वर्ड्स। तो बच्चों को हिंदी में भी समान तुक यानी कि राइमिंग वर्ड्स पढ़ाया जाता है। जैसे उन्हें बहुत सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाया जाता है, जैसे कि कल, फल। तो इन दोनों का जो एंडिंग साउंड है, यानी कि जो आखिरी शब्द का जो आखिरी वर्ण का जो साउंड है और आखिरी वर्ण है वो सेम है, उसी को हम समान तुक वाले शब्द कहते हैं। उसी तरह से काम, दाम, नमक, दमक, झरना, मरना, मेला, बेला, आलू, भालू। तो इसी तरह से कई और समान तुक वाले शब्दों को बच्चों को समझाया जाता है, पढ़ाया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है फलों के नाम। बच्चों को हिंदी में कई सारे फलों के नाम सिखाए जाते हैं, जैसे पपीता, आम, केला, नाशपाती, सेब, अनार, अमरूद और बहुत सारे। तो ये बच्चों को सिखाया जाता है। नेक्स्ट उसी तरह से सब्जियों के नाम भी बच्चों को हिंदी में समझाए जाते हैं, पिक्चर्स के थ्रू समझाए जाते हैं, जैसे मटर, आलू, गोभी, भिंडी, लौकी, टमाटर, चकुंदर, खीरा, इसी तरह से कई और सारे। तो बच्चों को फलों के नाम और सब्जियों के नाम पिक्चर्स के थ्रू लिखना और उन्हें पहचानना दोनों सिखाया जाता है। तो इस तरह का भी टॉपिक आप बच्चों को स्टार्ट कर सकते हैं सिखाना। नेक्स्ट टॉपिक है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में बच्चों को समझाया जाता है, जैसे कि यहाँ पे है जो किसी से ना डरे उसे हम क्या कहते हैं, निडर। तो कई सारे शब्दों के लिए जो हम एक शब्द का यूज करते हैं उसे बच्चों को एग्जाम्पल्स के थ्रू इस तरह से समझाया जाता है, जैसे कि शिक्षा देने वाले को हम क्या कहते हैं, शिक्षक। नाव चलाने वाला नाविक होता है, कपड़े धोने वाला को हम कहते हैं धोबी, जादू दिखाने वाला को हम कहते हैं जादूगर। इसी तरह से बच्चों को कई सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू अनेक शब्दों के लिए एक शब्द समझाए जाते हैं। उसी तरह से नेक्स्ट है वाक्य। वाक्य यानी कि सेंटेंसेस। तो सेंटेंसेस के अंदर बच्चों को समझाया जाता है वाक्यों को सही क्रम में कैसे लिखा जाता है। बच्चों को कुछ शब्द दे दिए जाएंगे जिसे बच्चों को इधर उधर करके दिया जाता है, जिसे बच्चों को सही क्रम में लिखना होता है, यानी कि एक प्रॉपर सेंटेंस बनाना होता है। उसी तरह से नेक्स्ट है वाक्यों को पूरा करना। तो वाक्य बच्चों को अधूरा लिख के दिया जाता है, किसी कहानी से जुड़ा हुआ, उसे बच्चों को पूरा करना होता है। नेक्स्ट है चित्र देखकर वाक्यों को पूरा करना। बच्चों को कोई चित्र बना के दे दिया जाएगा और उसके लिए बच्चों को वाक्यों को पूरा करना होता है चित्रों को देख के।
उसी तरह से नेक्स्ट चित्र को देखकर वाक्य लिखना। चित्र भी दे दिया जाता है और बच्चों को बोला जाता है कि उस चित्र को देख के उन्हें समझना है और उसके लिए बच्चों को प्रॉपर वाक्य यानी कि सेंटेंस लिखना होता है। तो ये सारी टॉपिक्स बच्चों को वाक्य के टॉपिक में समझाया जाता है। तो that's all for today's videos friends. I hope कि आपको इस साल का Class 2 का हिंदी का syllabus आपके बच्चों के लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। आप इन टॉपिक्स की मदद से बच्चों को Class 2 के लिए अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.